वेलकम फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज के इस वीडियो में फूलों को बीज से किस प्रकार से ग्रो कर सकते हैं ताकि आपके सीड जर्मिनेशन 100 परसेंट मिले और हेल्दी सीड ग्रो हो। तो चलिए जानते हैं। तो सबसे पहले सीड जर्मिनेशन के लिए कुछ बातों को जानना बहुत ही ज़रूरी है। सीड आप कोशिश करें, जो भी आप सीड लेते हैं, चाहे फ्लावर के चाहे वेजिटेबल के, वो आप कोशिश करें हेल्दी सीड ही सेलेक्ट करें। और इसके बाद जो मुख्य पॉइंट है इसके सॉइल मीडिया, आप किस तरह के मीडिया में इसे आप ग्रो कर रहे हैं। तो बीजों को लगाने के लिए सॉइल मीडिया आप तरह तरह के बना सकते हैं। मैं जो तरीका बता रही हूँ बिल्कुल इजी और सिंपल है और ये सभी चीज़ें आपके घर में अवेलेबल हैं। तो इसे ग्रो करने के लिए ये देखिए एक डब्बे ले रखी हूँ, आप एक डब्बा रख लें। चार डब्बा के करीब मैं वर्मी कंपोस्ट ली हूँ। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो उसके जगह काऊ डंग का फर्टिलाइज़र आप ले सकते हैं, बिल्कुल दो साल पुराने सूखे हुए। और उसके अलावा दो डब्बे के करीब रेत ले रखी हूँ, गंगा बालू। आप चाहें तो उसके जगह आप कोकोपीट भी ले सकते हैं, यानी कि आप फिफ्टी परसेंट के करीब वर्मी कंपोस्ट कर सकते हैं और उससे आधा यानी कि हाफ आप रेत या कोकोपीट मिला सकते हैं। तो बिल्कुल इस तरह से आप सॉइल मीडिया आप तैयार कर सकते हैं और गमले का ड्रेनेज होल भी अच्छा रखें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं चार तरह के सीड ग्रो करने जा रही हूँ और इसी गमले में, एक गमले में दो तरह के सीड ग्रो करूँगी। एक कॉस्मस मॉर्निंग ग्लोरी और एक गोम्फ्रेना और उसके अलावा जीनिया के सीड ग्रो करने के लिए ले रखी हूँ। और ये सभी सीड यानी कि जो भी आप फ्लावर सीड आप देख रहे हैं, इस समर में ही अच्छी तरह से फ्लावरिंग करते हैं। अगर अभी तक आपने फ्लावर सीड नहीं खरीदे हैं तो अभी भी आप ऑनलाइन खरीद सकते हैं। तो चलिए फटाफट से मैं इन सभी सीड को ग्रो कर लेती हूँ। ये देखिए, सबसे पहला ये गोम्फ्रेना जो बिल्कुल रुई की तरह दिखते हैं।
और कोशिश करें एक से ज़्यादा सीड आप जर्मिनेट करें, क्योंकि कभी-कभी ऐसे होते हैं कि कुछ सीड जर्मिनेट होते हैं और कुछ सीड ख़राब भी हो जाते हैं। सभी सीड बिल्कुल अच्छे नहीं रहते, यानी कि कुछ आप ज़्यादा सीड ही ग्रो करें। अगर आपके दो चार ख़राब भी हो गए तो दो तीन आपके ग्रो हो जाएँगे। और जो भी सीड आप ग्रो करें उसमें आप टैग भी लगा लें, ताकि आपको वो पता चल जाए कि कौन सीड कितने समय में जर्मिनेट हुए। तो ये सभी सीड आप देख सकते हैं, मैं 24 फरवरी को लगा रही थी। और ये देखिए, ये हैं जीनिया के के सीड। और ये देखिए, ये मॉर्निंग ग्लोरी के सीड, जो छोटे-छोटे बिल्कुल मूली के सीड जैसे छोटे-छोटे दिखते हैं। ये देखिए, तो मैं करीब पाँच से छः सीड मॉर्निंग ग्लोरी के ग्रो कर रही हूँ। कुछ सीड मेरे बचे हुए हैं, आ, आने वाले समय में उन सीडों को भी लगाऊँगी, धीरे-धीरे कुछ दूसरे तरीके से आपको ग्रो करके दिखाऊँगी। और जो भी आप सीड ग्रो करते हैं, कोशिश करें वहाँ पर इन सीड पॉड को रखें जहाँ पर मॉर्निंग से लेकर 12 बजे तक धूप आती है, या फिर बड़े-बड़े पेड़ों के नीचे भी आप रख सकते हैं। और मिट्टी में मॉइस्चर भी बनाकर रखें। आप चाहें तो मॉइस्चर बनाने के लिए आप नीचे ट्रे भी रख सकते हैं। तो मैं छत पर ही रख रही हूँ क्योंकि इस समय अभी कड़े धूप नहीं है। आप अपने एरिया के टेम्परेचर देख लें और मिट्टी में मॉइस्चर बना कर रखें। तो देखते हैं कितने दिन बाद सीड जर्मिनेट होते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये सीड जर्मिनेशन के आपको सात दिन बाद का रिजल्ट दिखा रही हूँ। ये दो जीनिया के सीड ग्रो हुए हैं और दो मॉर्निंग ग्लोरी के। और इसमें देखिए तीन करीब ये गोम्फ्रेना के हैं और कॉस्मस के अभी एक भी सीड ग्रो नहीं हुए हैं। और ये देखिए करीब आठ दिन बाद का रिजल्ट, ये गोम्फ्रेना है, इसकी सीडलिंग थोड़े से फास्ट हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल इसी प्रकार से आप फ्लावर वाले सीड ग्रो कर सकते हैं। आने वाले समय में कुछ और तरीका मैं बताऊंगी सीडलिंग ग्रो करने के लिए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए धन्यवाद।